Q12. When is an ionic and covalent bond form? एक ionic bond का form होता है और एक covalent bond का form होता है. जब एक ionic bond form होता है, तो इसमें electrons का transfer होता है. मतलब या तो एक electron जो है वो कोई share करता है, या तो lose होता है या फिर gain होता है. एक atom में एक electron lose करेगा और जो दूसरे वाला atom उसके साथ combine होता है, वो यही जो lost atom है उसके को gain कर लेता है. इस तरीके से एक ionic bond मनता है. एक पास एक electron extra है और chlorine जो है इसके पास एक electron कम है. यह electron sodium ने इसको दिया, lose करके और chlorine ने इसी electron को gain कर दिया. तो यह जो NaCl bond बना, यह एक ionic bond है. ठीक है? लेकिन जब हमें कोवेलेंट bond की बात करते हैं, तो उसमें electrons share होते हैं. lost नहीं होता, electron का gain नहीं होता, बट sharing होती है. दो atoms की बीच में. जैसे अगर हम एक carbon atom की बात करें, तो उसके पास 4 valence electrons होते हैं. उसने एक hydrogen का electron share कर लिया. और ऐसी 4 hydrogen atoms जो हैं, उसके साथ उसने share कर लिया. तो यह जो सारे bonds बने हैं, यह सब sharing से बने हैं. किसी ने lose नहीं किया, किसी ने gain नहीं किया. So this is a covalent compound and these are the covalent bonds.